All the thoughts shared in this video is of the author of the book being taught. I have no intention to insult or hurt anybody's feelings.
Welcome to Syed's Classroom, the step to your dream.
Welcome dear students, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Ancient India का चैप्टर 23, जो कि है king Harshavardhana और उस टाइम जो भी लाइफ स्टाइल था India का ना, उसके बारे में। तो Harsha and His Times, इस चैप्टर में जो हमारे टॉपिक्स होंगे वो होंगे Harsha के किंगडम कहाँ तक था, कितना बड़ा था, किस है ना, किस किस साइड कौन कौन से रीजन, जो मॉडर्न India है उसके कौन कौन से रीजन पे रूल था, इसके अलावा वो कैसे इस किंगडम को एडमिनिस्टर किया करता था, एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम क्या था, है ना। इसके अलावा जो उनके टाइम में जो, अ, Hsuan Tsang एक चाइनीज़ ट्रैवलर आया था, है ना, उसके अकाउंट में क्या लिखा हुआ है, किस तरीके से उस टाइम का जो लाइफ स्टाइल था Harsha, king Harsha के अंडर, है ना, उसके बारे में हम लोगों को क्या पता चलता है। और सबसे एंड में बुद्धिज़्म और Nalanda University, मतलब बुद्धिज़्म किस तरीके से king Harsha के अंदर था, फैल रहा था, किस तरीके से फैल रहा था, कौन उसका सेंटर्स थे, क्या क्या हुए, और जो नालंदा विश्वविद्यालय था, है ना, Nalanda University था अपने बिहार में, नालंदा डिस्ट्रिक्ट में, है ना, अ, उसका क्या रोल था बुद्धिज़्म के प्रोपेगेशन में। चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं। पहला जो टॉपिक है हमारा वो है हर्षाज किंगडम, कहाँ तक फैला था वो देखेंगे। देखिए हुआ क्या, जब Guptas का पतन हुआ, जब Guptas का एंड हो गया, डिक्लाइन हो गया, ख़त्म हो गया, तो वो क्या हुआ कि जो नॉर्थ India पार्ट था ना, नॉर्थ India कई सारे छोटे-छोटे किंगडम्स में फिर से टूट गया। इसके अलावा जो बाहरी इन्वेडर्स आ रहे थे वो भी यहाँ रुक गए थे, जैसे कि जो white Hunas थे, है ना, वो क्या हुआ कि, अ, यहाँ पर आकर के इन्वेजन करके कन-, कश्मीर वाला रीजन, पंजाब वाला रीजन, जो वेस्टर्न India का रीजन था, उस पर रूल करने लगे 500 एडी के बाद से। तो इस, अ, जो नॉर्थ पार्ट था India का, है ना, नॉर्थ और थोड़ा सा जो वेस्टर्न पार्ट था India का, वो जो है कम से कम, अ, 6-7 जो है फ्यूडेटरीज में बढ़ गया। और ये सारे फ्यूडेटरीज क्या किए कि गुप्ता एम्पायर का जो कह सकते हैं कि जो भी कंट्रोल था, जितना भी डोमिनियन था, सबको छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट लिया। Parcelled, parcelled out the Gupta empire among themselves, अपने आपस में छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट लिया। अब इन्हीं में से ये जितने फ्यूडेटरीज थे, है ना, इन्हीं में से एक जो है धीरे-धीरे बढ़ता चला गया, जो कि थानेसर में राज कर रहा था, है ना, हरियाणा के रीजन में। वो क्या हुआ कि वो बढ़ता चला गया और अपना अथॉरिटी बाकी सबको के ऊपर डाल दिया, मतलब बाकी स-, सारे फ्यूडेटरीज को अपने अंडर ले लिया। तो ये जो फ्यूडेटरी था, ये जो डायनेस्टी था, इसमें स-, जो बढ़ रहा था, इसका जो राजा था जिसके अंदर ये सारा का सारा ना, अ, कह सकते हैं फ्यूडेटरीज को वापस से, अ, एक कर दिया गया, उस रूलर का नाम था king Harshavardhana, जिनका रूल था अराउंड 606 एडी से फोर हंड्रेड, सॉरी, 647 एडी तक। बहुत इंपॉर्टेंट है, गुप्ता के बाद यही म, कह सकते हैं कि एक बहुत ही बड़े पावरफुल राजा बने थे। अ, चलिए हम लोग देखते हैं अब आगे।
जो king Harsha थे उन्होंने कनौज को अपना कैपिटल बनाया, है ना, सीट ऑफ पावर कनौज में इस्टेब्लिश किया और यहाँ से हर तरफ, चारों तरफ जो है अपनी अथॉरिटी को एक्सटेंड करते चले गए। तो सेवन सेंचुरी आते आते जो है पाटलिपुत्र जो है वो धीरे धीरे ख़त्म, मतलब डिक्लाइन पे था। पाटलिपुत्र और Vaishali दोनों ही। तो पाटलिपुत्र डिक्लाइन पे था, इसी वजह से कनौज जो है वो फ्रंट लाइन में आ चुका था। अब देखिए पाटलिपुत्र क्यों डिक्लाइन पे था, ख़त्म क्यों हो गया था? क्योंकि पाटलिपुत्र का जो इम्पोर्टेंस था, जो भी पावर था, है ना, वो था ट्रेड और कॉमर्स। अब ट्रेड और कॉमर्स था, इसकी वजह से मनी इकोनॉमी था और मनी इकोनॉमी की वजह से वाइड स्प्रेड यूज़ था उस मनी का। तो इन सब कारणों की वजह से पाटलिपुत्र बहुत इंपॉर्टेंट था, ठीक है। अब जैसे ही ट्रेड डिक्लाइन हुआ, ट्रेड के डिक्लाइन होते ही क्या हुआ कि मनी जो हो गया स्कार्स हो गया, पैसे कम हो गए। अब इस वजह से जो भी ऑफिसर्स थे, सोल्जर्स थे, उन लोगों को लैंड ग्रांट्स दे करके पेमेंट दिया जाने लग गया। अब जैसे ही लैंड ग्रांट्स जाएगा उन लोगों को तो राजा का रेवेन्यू सिस्टम ही कोलैप्स कर जाएगा। इस वजह से क्या हो गया कि ये जो लैंड जिसके पास था वो पावरफुल हो गया। तो पावर कहाँ चला गया? पावर शिफ्ट कर गया मिलिट्री कैंप्स वालों के पास, जिनको Skandhavaras कहते थे। और है ना, आ, कह सकते हैं कि जो स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंट प्लेसेस थे जहाँ पे हायर ऑफिशियल्स रहते होंगे, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल्स रहते होंगे, उन सबके लैंड ग्रांट मिलता होगा। तो उस वजह से पावर कहाँ शिफ्ट हो गया, इधर की तरफ शिफ्ट हो गया। इसकी वजह से क्या हुआ कि पाटलिपुत्र का इम्पोर्टेंस ख़त्म हो गया। और इसी कह सक कह सकते हैं कि जो स्ट्रेटजिक इम्पोर्टेंट प्लेस सब था उसमें से एक था कन्नौज। इसलिए कन्नौज धीरे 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 सामने आता गया, है ना, पूरे फ्रंट लाइन पे आ गया और पाटलिपुत्र धीरे धीरे बैक सीट पे चला गया, समझ लीजिए, तो डिक्लाइन हो गया। ठीक है, ऐसा ही Vaishali भी डिक्लाइन हुआ। तो आज के टाइम पे अगर हम लोग कन्नौज को देखें तो कन्नौज जो है, जो यूपी का डिस्ट्रिक्ट है फर्रुखाबाद, वहाँ पे स्ट्रीट कह सकते हैं सिचुएटेड था। अब ये क्यों इम्पोर्टेंट होता है इसका लोकेशन? देखिए कोई भी एंशिएंट सिटी सिटी जो है वो किसी न किसी इम्पोर्टेंट साइट पर लोकेटेड होगा। जैसे हम लोग पाटलिपुत्र और राजगीर को देखते थे, देखे थे, ठीक वैसे ही कन्नौज जो था, कन्नौज जो है वो पॉलिटिकल प्रोमिनेंस को तब गेन किया है ना जब सिक्स सेंचुरी आया, वो भी सेकेंड हाफ में। अब ये क्यों हुआ? क्योंकि इसका जो लोकेशन था वो बहुत ही बढ़िया था। दोआब जो है, गंगा जमुना दोआब, उसका एकदम मिडिल में है ना, गंगा जमुना दोआब कहते हैं इस पूरे रीजन को जहाँ से गंगा जमुना गुजरती है। इस पूरे रीजन में एकदम मिडल में, और मिडल में भी ऊंचे एरिया पे था, है ना। तो ये कहाँ था? एलिवेटेड एरिया पे था और एकदम ठीक है ना, गंगा जमुना दोआब के रीजन के एकदम बीच में। तो इससे क्या हुआ कि गंगा जमुना की वजह से क्या हुआ कि ये लोग, है ना, अप एंड डाउन कर सकते थे और ऊंचे पे था तो बहुत अच्छे से प्रोटेक्टेड था। तो हुआ कि जी सेवन्थ सेंचुरी आते तक वेल फोर्टिफाइड था, चारों तरफ से किला बना हुआ था और क्योंकि ये मिडिल में था दोआब के तो पानी का रास्ता भी इस्तेमाल कर सकता था मूवमेंट के लिए और लैंड रूट्स भी इस्तेमाल कर सकते थे। तो ये कैसे कंट्रोल किया इसने, है ना, अपने सोल्जर्स को लैंड और वाटर रूट्स दोनों के तरफ, दोनों के थ्रू भेजा हर तरफ, और जो भी चीज़, है ना, जो भी स्टेट्स थे सबको अपने कंट्रोल में रखा। तो इस तरीके से ये कंट्रोल करता रहा। Harsha के जो कोर्ट पोइट थे, है ना, Banabhatta, उन्होंने एक ऑटोबायोग्राफी लिखा है Harsha का, जिसको कहते हैं Harshacharita. अब Harshacharita में जो भी चीज़ें लिखी हैं, Harsha, king Harshavardhana किस तरीके से रूल क्या करते थे, क्या-क्या सिस्टम था एडमिनिस्ट्रेशन का, लॉ का। इसके अलावा जो चाइनीज़ पिलग्रिम आया था, है ना, Xuanzang, लेकिन हम लोग ह्यून सांग पढ़ते हैं, लेकिन एक्चुअली में इसका नाम था Xuanzang, ठीक है। तो वे India आया हुआ था, तो इसने जो लिखा, इसका जो अकाउंट है और जो Banabhatta ने इस Harshacharita को लिखा, लिखा है, इन दोनों को अगर मिला के हम लोग पढ़ते हैं तो हमें उस टाइम का India का जो भी कह सकते हैं कल्चर था और Harshavardhana का जिस तरह का भी सिस्टम था, वो सारा का सारा पढ़ने को अच्छे से मिल जाता है। जो Harshavardhana है, है ना, कई सारे जो स्कॉलर्स हैं वो उसको last great Hindu, Hindu emperor कहते हैं India का। लेकिन अब देखिए दो बात है, एक तो great Hindu emperor of India last कहने से पहले हमें ये सोचना पड़ता है कि ये ना ही पूरे के पूरे होल कंट्री के रूलर थे, ठीक है, और ना ही ये स्टॉन्च हिंदू थे, पक्के हिंदू थे, तो पक्के हिंदू भी नहीं थे और पूरे के पूरे कंट्री के रूलर भी नहीं थे। तो ये last great Hindu emperor of India कहना, है ना, मतलब एक वेग बात होगी, फालतू की बात होगी। इनका जो अथॉरिटी था वो सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ India तक था, वो भी कश्मीर को एक्सक्लूड करके, तो पूरा का पूरा India पे तो रूल इन्होंने किया ही नहीं। हाँ, मेजर पार्ट पे किया और पॉलिटिकल यूनिटी दिया काफ़ी हद तक जो नॉर्दर्न India है उसको, लेकिन पूरे के पूरे India को पे रूल नहीं किए थे। इनका रूल जो था वो राजस्थान के कुछ हिस्से पे था, पंजाब के कुछ हिस्से पे था, यूपी में था, बिहार में था और उड़ीसा में। ये सारे रीजन जो थे ये इनके डायरेक्ट कंट्रोल के अंडर थे, ठीक है, जो डायरेक्ट इनके कंट्रोल में था। लेकिन हाँ, आसपास का भी जो इलाका था वो भी, है ना, इनके इन्फ्लुएंस में था, वो भी क्या कर चुका था, इनके, इनको ट्रिब्यूट पे किया करता था। तो इस तरीके से कह सकते हैं कि इनका किंगडम थोड़ा बड़ा था, लेकिन वो डायरेक्ट कंट्रोल में नहीं था, वो सिर्फ और सिर्फ हो सकता है कि वेसल स्टेट्स हों, है ना। तो और देखिए होता क्या है कि धीरे धीरे ये फैलते चले आते हैं, तब तक एक्सटेंड करते चले आते हैं king Harshavardhana जब तक इनको रोका नहीं जाता है। तो इस ये नॉर्दर्न India पे तो इनका रूल हो चुका था, ठीक है, बहुत सारे स्टेट्स को डायरेक्ट कंट्रोल में लिया, बहुत सारे स्टेट्स को समझ लीजिए कि वेसल स्टेट्स बना दिए कि आप ट्रिब्यूट पे कीजिएगा।
ईस्टर्न India में क्या हुआ कि जो ईस्टर्न India का रीजन था वहाँ पे जो इनका आ, कह सकते हैं जीतने का सिलसिला था उसको रोक दिया शशांका ने। हम लोग पढ़े थे शशांका जो रूलर थे गौड़ा के, वो जो हैं वो इनके एडवर्सरी थे, दुश्मन थे एक तरह से, मतलब लगातार लड़ाई हुआ करती थी। तो वो एक शैवाइट किंग थे, उन्होंने इनके एडवांस को रोक दिया ईस्टर्न India में, ईस्टर्न India में जाने नहीं दिया। ये वही राजा हैं जिन्होंने बोधि ट्री को काटा था, याद रखिएगा। king Shashanka जो हैं ये शैवाइट किंग थे, इन्होंने बोधि ट्री को काट दिया था। वो इसलिए क्योंकि इनसे Harsha से लड़ाई होती रहती थी और जो king Harsha थे वो बुद्धिज़्म के एक पैट्रॉन थे, बहुत बड़े सपोर्टर थे, इसी वजह से काट दिया। तो ये इन दोनों में लगातार लड़ाई चलते रहता था और ईस्टर्न India में king Harshavardhana को इन्होंने घुसने नहीं दिया। लेकिन ये सारा चीज़ ख़त्म हो गया जब शशांका जो थे उनका डेथ हो गया sixty six nineteen A D में ख़त्म हो गया। इसके साथ ये सारा का सारा मामला भी एंड हो गया। तो ईस्टर्न India में रोका किसने? king Shashanka ने। लेकिन इसी तरीके से साउथ वर्ड जो उनका मार्च था, है ना, साउथ की तरफ जो भर रहे, बढ़ रहे थे, उस मार्च को रोका, है ना, नर्मदा रिवर पे ही रोक दिया गया। जो चालुक्य किंग थे पुलकेशीन, उन्होंने रोक दिया। पुलकेशीन जो थे वो जो आज का कर्नाटक है और महाराष्ट्र है, है ना, इन दोनों के बड़े हिस्से पे उनका रूल था। उनका जो कैपिटल था वो बादामी था, जो कि मॉडर्न डिस्ट्रिक्ट बीजापुर है कर्नाटक का, तो याद रखिएगा। पुलकेशीन, शशांका, ये दो रूलर थे जो कि इनके एडवांस को रोक दिए थे। नहीं तो कह सकते हैं कि ये साउथ में भी जाके रूल कर लेते, ईस्टर्न India में भी। तो एक बड़े पार्ट पे जिस तरीके से Guptas का रूल था या है ना, उनसे ही बड़ा कह सकते थे। लेकिन अब ये लोग क्या थे कि ये लोग हारे नहीं थे ज़्यादा, लेकिन इनका जो एडवांस था उसको रोक दिया गया था, इसलिए इनका जो कंट्रोल था वो Guptas से छोटा था रीजन वाइज, और मौर्य की तो बात ही नहीं कर सकते। अब हम लोग पढ़ेंगे king Harshavardhana के एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के बारे में। हर्ष जो है, जो हम लोग king Harsha ही बोलेंगे, ठीक है, जो king Harsha हैं वो अपने एम्पायर को ठीक वैसे ही रूल कर रहे थे जैसे कि Guptas कर रहे थे, तो एकदम है ना गुप्ता के लाइन पे ही वो रूल कर रहे थे। हम्म। तो उनका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम जो है याद रखिएगा फ्यूडेटरी ज़्यादा है, तो ज़्यादा फ्यूडल हो चुका है और ज़्यादा डिसेंट्रलाइज हो गया सारा पावर। अब है ना, देखते हैं जिस तरीके से मौर्याज के अंदर ज़्यादा कंट्रोल था, है ना, वहाँ पे जो किंग था वही सर्वोपरि था, सारा फैसला उसके अंदर था और बहुत ही बहुत ही बड़ा ऑफिशियल मतलब ऑफिसर्स का एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था। उसके आगे चलते हैं, मान लीजिए मेजर मेजर किंगडम की बात कर लें तो Guptas के अंदर क्या हुआ, फ्यूडल सिस्टम थोड़ा और आया, पूरा का पूरा पावर जो है वो सेंटर के हाथ में नहीं लिया, सिर्फ और सिर्फ मेन मेन पार्ट्स पे वो डायरेक्ट कंट्रोल रखते थे और बाकी सबको फ्यूडेटरीज बनाए हुए थे। अब यहाँ क्या हुआ कि king Harsha के अंदर Guptas की तरह ही रूल करते गए, लेकिन ज़्यादा फ्यूडल हो गए और डिसेंट्रलाइज्ड ज़्यादा हो गए कि अपने एम्पायर को बड़े बड़े ना हिस्सों में बांट दिया।
और उन सारे हिस्सों को फ्यूडेटरी बना दिया और सारे फ्यूडेटरी को कह दिया कि आप इतना टैक्स पे करके कलेक्ट करके लाएंगे, हमें पे करेंगे इतना हिस्सा, और इतना हिस्सा आप मैनेज करेंगे अपने, अ, कह सकते हैं जो है, जो भी खर्चा आएगा आपके रीजन का वो उसमें से जाएगा। तो इस तरीके से क्या हुआ कि कहा जाता है कि जो king Harsha थे उनके पास है ना हंड्रेड थाउजेंड मतलब एक लाख हॉर्स, हॉर्सेस थे, कहने का मतलब कैवलरी का, अ, जो स्ट्रेंथ है वो बता रहे हैं, और सिक्सटी थाउजेंड साठ हज़ार एलिफेंट्स थे, वॉर एलिफेंट्स। तो देखिए कितना मैसिव आर्मी है, एक लाख जो है वो सिर्फ कैवलरी है, तो फुट सोल्जर्स को भी नहीं जोड़ रहे हैं, अ, क्योंकि उसका ज़्यादा जिक्र ही नहीं है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि अब इम्पोर्टेंस कैवलरी का ज़्यादा हो चुका है। अब इतनी बड़ी मासिव, मैसिव आर्मी तभी हो सकती थी जब हर फ्यूडेटरी जो है, जितना भी फ्यूडेटरी है सब अपने को अपना कोटा जो है पूरा करे। तो हर फ्यूडेटरी का जो है कोटा हुआ करता कि था कि आप इतना फुट सोल्जर देंगे और इतना कैवलरी, इतना हॉर्सेस भेजेंगे, सब मिलाकर इतने मासिव आर्मी बनती थी। अभी भी क्या हुआ कि जो लैंड ग्रांट्स हैं वो कंटिन्यू रहे, प्रीस्ट को देना जो है लैंड ग्रांट्स देते थे ताकि वो अपना भोजन, लालन पालन सब करें और फिर प्रीचिंग करते रहें, सिखाते रहें, समाज में शांति बनाए रखें। तो इसके अलावा जो लैंड ग्रांट्स हैं वो सिर्फ और सिर्फ प्रीस्ट को नहीं बल्कि ऑफिसर्स को भी दिए और चार्टर के थ्रू दिए, ठीक है। तो दो लोगों को लैंड ग्रांट्स मिल रहा है, एक तो प्रीस्ट को और दूसरा ऑफिसर्स को। इन्हीं के टाइम पे जो Xuanzang आए थे, उन्होंने बताया है कि जो हर्षाज का जो भी रेवेन्यू हुआ करता था उसको चार भाग में बांटा गया था, ठीक है। पहला पार्ट जो था वो किंग के खर्चे, पर्सनल खर्चे के लिए था कि किंग का जो भी खर्चा आता है वो उसमें से जाता है। और जो सेकेंड हिस्सा था वो स्कॉलर्स के लिए था, लिटरेरी वर्क्स को प्रमोट करने के लिए या जो भी उस टाइम का है ना वर्क रहा होगा ना उसको प्रमोट करने के लिए था। और जो तीसरा था वो ऑफिशियल्स के इंडोमेंट के लिए था और पब्लिक सर्वेंट्स के पेमेंट सब के लिए था, ठीक। और जो चौथा था वो था रिलीजियस पर्पसेस के लिए, जो भी प्रीस्ट थे, चाहे वो बुद्धिस्ट मॉन्क्स हों, ब्राह्मण प्रीस्ट हों, उन सब के है ना लिए था। और जो भी उस टाइम पे जिस भी तरह का फंक्शंस होता होगा रिलीजियस फंक्शंस, उन सबको इसी जो एक चौथाई हिस्सा हुआ था उसके रेवेन्यू का, उससे पूरा किया जाता था। ये जो फ्यूडल सिस्टम है, ये जो फ्यूडल प्रैक्टिस है कि जितने भी ऑफिसर्स हैं है ना उनको रिवॉर्ड करना, पे करना बाई लैंड ग्रांट, ज़मीन दे करके जो ऑफिसर्स को पेमेंट दिया जा रहा है, ये Harsha के ही अंदर मतलब अंदर ये स्टार्ट हुआ। कहा जाता है कि मतलब स्टार्ट तो पहले हुआ लेकिन ये ज़्यादा मैसिव हुआ। तो अब एक फ्यूडल सिस्टम जो है यहाँ पे स्टार्ट हो गया। और जो मौर्याज हैं वो प्रो फ्यूडल है, कहने का मतलब फ्यूडल से पहले वाला। तो अब फ्यूडल सिस्टम आ चुका है और बहुत अच्छे लेवल पे आया है king Harsha के अंदर। तो इसलिए कहा जाता है कि जो किंग, ये जो फ्यूडल प्रैक्टिस है ये Harsha के अंदर ही स्टार्ट हुआ और भी अच्छे लेवल से बढ़ता चला गया।
इसीलिए हम लोग को पता चलता है कि हम लोग जो है एक्सकेवेशन में ज़्यादा कॉइन्स Harsha के द्वारा इशू किया गया, ज़्यादा कॉइन्स हम लोगों को देखने को नहीं मिलता है। तो ये इस चीज़ को एक्सप्लेन करता है क्योंकि मेटल मनी ज़्यादा बनाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, सारा पेमेंट किस में कर रहे थे वो लैंड ग्रांट्स में कर रहे थे, तो मेटल मनी हम लोगों को उनके द्वारा इशू किया गया ज़्यादा नहीं मिला है, कुछ ही मिला है। जो लॉ और ऑर्डर था वो वेल मेंटेन नहीं था। क्यों? क्योंकि Xuanzang जो कि समझ लीजिए कि गवर्नमेंट के प्रोटेक्शन में थे, स्पेशल केयर उसका किंग के जो वो किंग के प्रोटेक्शन के अंदर में Xuanzang रहा करते थे, फिर भी उनका जो है कई सारा सामान जो है उनका चोरी हो गया। तो लॉ और एंड ऑर्डर सोचिए किस लेवल का गिरा हुआ होगा कि जो इंसान किंग के प्रोटेक्शन के अंदर में है, गवर्नमेंट उसका प्रोटेक्शन देख रही है और उसका सामान चोरी हो रहा है। ऐसा नहीं कि मतलब लॉज नहीं थे, कानून नहीं था। लॉज के अंदर क्या था कि बहुत है ना सिवियर पनिशमेंट था क्राइम के लिए, बहुत ही समझ लीजिए कठोर पनिशमेंट हुआ करता था। जो चोरी था वो धोखाधड़ी के, ट्रीजन के, ट्रीजन कहते हैं समझ लीजिए देश के साथ गद्दारी, तो जो उस राज के साथ गद्दारी वाला जो क्राइम था उसके बाद जो सेकेंड दूसरा सबसे बड़ा क्राइम था वो रॉबरी ही था। और इस क्राइम के लिए चोर का जो राइट हैंड है वो काट दिया जाता था, एकदम एम्पुलेटेड कर दिया जाता था, ठीक है। लेकिन जैसे जैसे बुद्धिज़्म का इन्फ्लुएंस हुआ है ना, बुद्धिज़्म के इन्फ्लुएंस के बाद जो पनिशमेंट की सेवेरिटी थी है ना, उसको म्यूट हम कह सकते हैं कि कम कर दिया गया और जो क्रिमिनल्स थे उनको इस इसको बदल करके, हाथ पैर काटना को बदल करके है ना, जो कह सकते हैं कि उम्र कैद वो दे दिया जाता था कि लाइफ भर वो अब जेल में रहेगा। तो एक टॉलरेंट, एक कह सकते हैं कि ज़्यादा मार काट नहीं हो तो उसको हल्के में निपटाने के लिए, ऐसा भी नहीं सज़ा नहीं देना, सज़ा देना है लेकिन वायलेंट नहीं हो, क्योंकि बुद्धिज़्म जो है इसी चीज़ को प्रीच करता था। तो बुद्धिज़्म के इन्फ्लुएंस के अंदर जितने भी पनिशमेंट्स थे उन सबको, उन सब के फॉर्म्स को बदल दिया गया, ज़्यादा वायलेंट नहीं रखा गया। अब हम लोग पढ़ेंगे Xuanzang account या Hsuan Tsang's account. देखिए जो Xuanzang था वो चाइना को 629 एडी में छोड़ दिया था और India जो है वो करीब करीब 630 एडी तक आ चुका था और वापस इन, India से चाइना गया 645 एडी में। तो ऑलमोस्ट 16 इयर्स यहाँ रहा है ना। 16 इयर्स में सोचिए कि क्या क्या चीज़, एक तो वो यहाँ का जो लैंग्वेज था संस्कृत उसको सीखा ताकि जो टेक्स्ट यहाँ से ले जा रहा था उसको वहाँ जाके ट्रांसलेट करेगा चाइना में, है ना, क्योंकि जो भी बुद्धिस्ट टेक्स्ट था वो या तो प्राकृत में था पुराना सब, और जो भी इधर का था वो सारा संस्कृत में था, तो उसको लैंग्वेज का ज्ञान चाहिए ना उसको ट्रांसलेट करने के लिए अपने लैंग्वेज में। तो ऑलमोस्ट सिक्सटीन ईयर्स यहाँ पे रहा और बहुत कुछ सीख कर गया। तो वो यहाँ आया ही था, जो यूनिवर्सिटी था नालंदा का, जहाँ पे बुद्धिज़्म को प्रमोट किया जा रहा था, प्रोपेगेट किया जा रहा था, वहाँ वो है ना, सीखने के लिए आया हुआ था, स्टडी करने के लिए आया हुआ था, और जो बुद्धिस्ट टेक्स्ट थे India में उनको कलेक्ट करने आया था। यहाँ से कॉपीज़ ले, ले जाता चाइना और फिर वहाँ पे इसका प्रोपगेशन करता ट्रांसलेट करने के बाद। इसके ही इन्फ्लुएंस के अंदर जो है जो king Harsha थे वो बुद्धिज़्म के पेट्रॉन बन गए, मतलब बुद्धिज़्म को फॉलो करने लग गए और बहुत ही जेनरस, बहुत ही भारी भारी दान जो है वो इसके फेवर में उन्होंने दिया। तो ये जो Xuanzang है, ये जो अपना लिखते हैं, अपने जो अकाउंट में लिखते हैं, बहुत ही विविडली डिस्क्राइब करते हैं, बहुत ही समझ लीजिए अच्छे तरीके से, बहुत ही डीपली डिस्क्राइब करते हैं कि Harsha का कोर्ट क्या था, उसने उसके टाइम पे जो लाइफ स्टाइल थी, किस तरीके के लाइफ जिया करते थे लोग। तो उसका जो Xuanzang का जो अकाउंट है वो काफ़ी रिच है और काफ़ी ज़्यादा भरोसे के लायक है फाहियान से। फाहियान में तो कुछ उल्टी सीधे बातें भी लिखी हुई हैं जो मतलब लग नहीं सकता इस टाइम पॉसिबल होगा, तो एग्जैजरेट किया हुआ है, जबकि इसके अंदर एकदम डिटेल वाइज लिखा है, तो इसलिए ये ज़्यादा रिचर है और ज़्यादा रिलायबल है फाहियान के अकाउंट से। ये जो है king Harsha के अंदर जो लाइफ था, उसका इकोनॉमिक लाइफ भी, उसका सोशल लाइफ भी, और जो भी रिलीजियस सेक्ट्स थे उस पीरियड के अंदर, सब के ऊपर इन्होंने प्रकाश डाला, सबके बारे में इन्होंने लिखा है। तो ऐसा नहीं कि सिर्फ और सिर्फ एक तरफा बात लिखी है, हर रीजन पे ना, हर जो, कह सकते हैं कि जो उसका एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम था, जो लॉ सिस्टम था, ठीक है, जो मिलिट्री का जो भी जिस तरीके से कंट्रोल होता था, जिस तरीके से मिलिट्री को इकट्ठा किया जाता था, इन सब के बारे में उसने इकोनॉमिक लाइफ के बारे में कैसे ट्रेड चल रहा था, फाइनेंस, फाइनेंशियल क्या कंडीशंस थे लोगों के, इसके अलावा Harsha के कोर्ट के अंदर किस तरीके से काम हुआ करता था, सबको बहुत अच्छे डिटेल में लिखा है। और हम लोगों को king Harsha के टाइम पे जो भी India का कल्चर था वो उसका मेजर पार्ट Xuanzang के अकाउंट से मिलता है। तो Xuanzang का जो अकाउंट है उसी में मतलब दिखाया गया है कि पाटलिपुत्र जो है और Vaishali जो है वो स्टेट ऑफ डिक्लाइन में है, मतलब उसका इम्पोर्टेंस गिरते जा रहा है, और इसके साथ साथ Kanauj जो है दोआब में है ना, वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता जा रहा है, पॉलिटिकली इम्पोर्टेंट होता जा रहा है। <clears throat> मैंने शुरू में बताया भी है कि क्यों ऐसा हो रहा है। इस टाइम पे जो ब्राह्मण्स थे और जो क्षत्रियाज थे बहुत ही सिंपल लाइफ जी रहे थे, लेकिन मज़े में कौन था? नोबल्स थे, जो भी राजा और उससे संबंधित थे, मंत्री वगैरह ये सब, और जो प्रीस्ट थे है ना, वो एक लग्जरियस लाइफ जी रहे थे। अब देखिए सवाल ये बनता है कि प्रीस्ट कौन कौन से होंगे? बुद्धिस्ट मॉन्क होंगे और ब्राह्मण्स होंगे, पुजारी होंगे। लेकिन सारे के सारे ब्राह्मण, सारे के सारे क्षत्रिय, क्योंकि राजा भी क्या होगा उस टाइम पे, क्षत्रिय क्या होगा, सोल्जर्स होंगे।
तो सारे के सारे ब्राह्मण, सारे के सारे क्षत्रिय जो थे वो लग्जरियस लाइफ में नहीं थे। वो सिर्फ और सिर्फ जो कोर्ट से जिनका कनेक्शन था और जिनका प्रीस्टहुड से कनेक्शन था, सिर्फ वही लोग लग्जरियस लाइफ जी रहे थे। उनमें से मेजोरिटी जो था, है ना, वो एग्रीकल्चर स्टार्ट कर चुका था। तो कितना सिंपल लाइफ जी रहे थे मेजोरिटी। ये दिखाता है कि दोनों के, ये जो दोनों अपर वर्ण हैं, इसके अंदर सिंप्लिसिटी भी था और किस तरीके से दोनों में फ़र्क था। कुछ मतलब उसी के आबादी के अंदर दो सेक्शन हो गए थे, एक अमीर हो गए थे, एक गरीब। गरीब तो नहीं कहेंगे, जो नॉर्मल, अ, पिजेंट्री बन गए थे। Xuanzang जो है वो शुद्राज को एग्रीकल्चरलिस्ट बुलाते हैं अपने अकाउंट के अंदर। देखिए ये जो है बहुत सिग्निफिकेंट बात है, बहुत ही मतलब चौंका देने वाला बात है। जिनको शुद्राज को जो अर्लियर टेक्स्ट हैं उसमें है ना सर्वेंट कहा जा रहा है कि तीनों वर्णा का वो, अ, सर्विस देगा, वो फ्री ऑफ कॉस्ट देगा, स्लेव कहा जा रहा है उसको Xuanzang जो Harsha के टाइम में एग्रीकल्चरलिस्ट बोल रहे हैं, फार्मर्स कह रहे हैं, खेती हर, अ, खेती करने वाले कह रहे हैं। तो समझिए कितना इम्प्रूवमेंट हुआ उनके लाइफस्टाइल में। हाँ, ये जो है Xuanzang के अकाउंट में ये भी लिखा गया है, अनटचेबल्स जो हैं जैसे कि स्केवेंजर्स हो गए, भंगी हो गए, ठीक है, जो एग्जीक्यूशनर्स होते हैं, जल्लाद सब ना, ये सब जो है गांव के बाहर रहते थे और, अ, लहसुन और प्याज खाते थे। मतलब समझ लीजिए कि जो टाउन के लाइफ स्टाइल होगा उसमें प्याज और लहसुन खाना, मतलब अनियन और गार्लिक खाना कितना गंदा बात रहा होगा, क्योंकि पहले लोग इसका सेवन नहीं करते थे। आज भी बहुत सारे वैष्णव लोग हैं जो कि, अ, शाकाहारी हैं, वो खाते नहीं हैं, वो सिर्फ प्लांट प्रोडक्ट्स खाते हैं, उसमें से भी गार्लिक, अनियन, गरम मसाले ये सब चीज़ नहीं खाते हैं। तो उस टाइम पे ये जो इसके अनटचेबल्स थे ये बाहर रह के रहते थे, है ना, गांव शहर के बाहर रहते थे और अनियन और गार्लिक का सेवन करते थे। वो जब भी शहर में आते थे तो चिल्लाते हुए आते थे ताकि लोगों को पता चल जाए कि वो आ रहे हैं और लोग हट जाएं, क्योंकि लोगों का ये मानना था कि जब भी ये गांव में आते हैं, रास्ता जगह जहाँ जहाँ से गुजरते हैं उसको अपवित्र करके जाते हैं, तो उनमें टच ना हो जाए, उनसे दूर रहने के लिए उनको आदेश था कि चिल्लाते हुए आएँ। तो देखिए दो ही तरीके के लोगों को इस तरीके का मतलब भव्य प्रदर्शन मतलब बताने के लिए, जैसे कि राजा आते थे, एक तो राजा थे जिनके आने पे चिल्लाया जाता था कि होशियार खबरदार राजा आ रहे हैं, सब लोग रास्ता छोड़ देते थे। ठीक ऐसा ही चौड़, ऐसा ही, अ, टोरा जो था वो, अ, अनटचेबल्स का भी था। जब भी वो आते थे चिल्लाते हुए आते थे, खबरदार हम आ रहे हैं, रास्ता खाली हो जाता था। बस फ़र्क इतना सा था, दोनों राजा और अनटचेबल्स दोनों के लिए रास्ता छोड़ दिया जाता था, एकदम खाली कर दिया जाता था। एक का इज्जत में किया जाता था और एक का मतलब घिनौनेपन में।
तो राजा जब गुजरता होगा तो रास्ता खाली कर देते होंगे, सब लोग सर झुका लेते होंगे, और जब अनटचेबल्स गुजरते होंगे तो रास्ता खाली तब भी होता था, लेकिन घृणा की नज़र से होता था। लेकिन फिर भी आप समझ लिए, लिव लाइफ किंग साइज, वो किंग साइज, किंग साइज तो ज़िंदगी जी के गए कि भाई राजा के लिए जैसे रास्ता छोड़ा था हमारे लिए भी छोड़ा जा रहा है। तो किसी न किसी एस्पेक्ट में वो उस तरीके का ज़िंदगी जी कर गए। खैर मजाक से हट के हम लोग आगे बढ़ते हैं। हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है बुद्धिज़्म एंड Nalanda University के बारे में। <clears throat> तो जो बुद्धिस्ट थे उस टाइम पे, Xuanzang कहते हैं कि बुद्धिस्ट जो थे वो 18 सेक्ट्स में डिवाइडेड थे, 18 ग्रुप्स में बटे हुए थे। और जो ओल्ड सेंटर्स था, जैसे राजगीर, गया, ये सब के बारे में कह रहे हैं, जो ओल्ड सेंटर था बुद्धिज़्म का वो डिक्लाइन कर रहा था, है ना, बैड डेज में चला गया था। जो सबसे फेमस सेंटर बन गया था, है ना, मोस्ट फेमस सेंटर बन गया था बुद्धिज़्म के लिए, वो था नालंदा, जो कि एक बहुत ही बड़ा और बहुत ही महान बुद्धिस्ट यूनिवर्सिटी, ये भी है ना अपना छवि बना करके रखा हुआ था। यहाँ पे दूर दूर से लोग आ रहे थे सीखने के लिए। यहाँ पे Xuanzang कहते हैं कि ऑलमोस्ट टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स रह रहे थे, सारे के सारे मॉन्क्स थे, जिनको है ना बुद्धिस्ट फिलोसफी के फिलोसफी सिखाया जाता था, वो भी महायाना वाला। तो महायाना फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म हमने पहले पढ़ रखा है कि किस तरीके से डेवलप हुआ, इसके प्रिंसिपल क्या-क्या हैं। तो उन्हीं के फिलोसफी को, महायाना स्कूल ऑफ बुद्धिज़्म को ही के ही फिलोसफी को यहाँ पढ़ाया जाता था। अब देखिए दस हज़ार स्टूडेंट काफ़ी ज़्यादा नंबर होता है, बोलने से पहले सोचना पड़ता है कि भाई दस हज़ार कोई भी स्कूल कॉलेज या यूनिवर्सिटी में है बच्चा, एक ही जगह पे हर वो यूनिवर्सिटी, तो सोचना पड़ता है। अब देखिए जित सारा का सारा जो नालंदा का जो रीजन है वो एक्सकेवेट नहीं किया गया। जितने भी माउंट्स हैं Nalanda University के सीट पे, वहाँ पे सारे के सारे माउंट्स एक्सकेवेट नहीं किए गए हैं, लेकिन जितने भी एक्सकेवेट किए गए हैं, और अगर मान लीजिए सारे के सारे एक्सकेवेट कर भी दिए जाएं तो भी इतना बड़ा कॉम्प्लेक्स, इतना बड़ा है ना बिल्डिंग्स हम लोगों को देखने को नहीं मिलता है कि जहाँ टेन थाउजेंड स्टूडेंट्स हो जाएं। है बहुत भव्य यूनिवर्सिटी था, बहुत अच्छा बिल्डिंग है, ईंट से बना हुआ, बहुत बढ़िया बिल्डिंग सब है, लेकिन इतना बड़ा एरिया नहीं है, इतना बड़ा ये कह सकते हैं वो कॉम्प्लेक्स नहीं है कि दस हज़ार स्टूडेंट को वहाँ पे सिखाया जा सके। तो ये थोड़ा एग्जैजरेटेड नंबर हो सकता है। अब देखिए क्या हुआ कि सिक्स सेवेंटी ए डी में दूसरे एक चाइनीज़ पिलग्रिम आते हैं, आइजिंग। आइजिंग कहते हैं, वो भी नालंदा आए और उन्होंने अपने अकाउंट में लिखा है कि आया जो Nalanda University उसमें तीन हज़ार मॉन्क्स रह रहे थे। ये थोड़ा सा रीजनेबल नंबर है। तो जितने भी माउंट्स को एक्सकेवेट करने के बाद जो भी स्ट्रक्चर, जो भी कॉम्प्लेक्स देखने को मिलता है, उसमें तीन हज़ार चार हज़ार एडजस्ट हो सकते थे। तो एक रीजनेबल नंबर है। इसी को मान के चलते चलिए चार हज़ार, तीन हज़ार, पाँच हज़ार मैक्सिमम से मैक्सिमम इतने स्टूडेंट रहे होंगे, दस हज़ार नहीं रहे होंगे।
ठीक है। लेकिन फिर भी उस टाइम पे इतना भी मायने रखता है, वो भी दूसरे दूसरे देश से आए हुए। तो ये जो बिल्डिंग्स थे, है ना, इनको बनाया गया, बा, बार बार ठीक कर किया गया। ये 700 साल तक Nalanda University के रेनोवेशन का काम चलता रहा है, उसको बार बार टूट जा रहा है तो उसको बनाया जा रहा है। ये आगे 700 साल तक चलता रहा, कहाँ से? फिफ्थ सेंचुरी एडी से लेकर के। तो फिफ्थ सेंचुरी एडी से ना ट्वेल्थ सेंचुरी एडी तक चलता रहा और उसके बाद फिर हम लोग देखते हैं कि इन्वेजन होता है और फिर नालंदा को ख़त्म कर दिया जाता है। वो हम लोग देखेंगे जो मुस्लिम इन्वेडर्स हैं उनके द्वारा, वो हम लोग मिडिवल इंडिया में पढ़ेंगे। <clears throat> Xuanzang के अगर अकॉर्डिंग चलें तो जो मोनेस्ट्री था नालंदा का, है ना, वहाँ उसका जो खर्चा पानी चलता था वो चलता था जो सौ विलेजेस थे, सौ गांव के रेवेन्यू जो कलेक्ट होते थे उससे ये जो नालंदा का मोनेस्ट्री है वो चलता था। आइजिंग जो है इस चीज़ को बढ़ा करके, है ना, टू हंड्रेड कर दे रहे हैं। तो दोनों में क्या सही है इसकी बात नहीं करना है, यहाँ पे हमको देखना है सौ विलेजेस का रेवेन्यू या दो सौ विलेजेस का रेवेन्यू दिखाता कितना बड़ा, कितना बड़ा एस्टेब्लिशमेंट रहा होगा। तो ना इसलिए हम लोग समझते हैं कि नालंदा के पास, है ना, बहुत बड़ा मोनेस्टिक एस्टेब्लिशमेंट रहा होगा Harshavardhana के टाइम पे। तो मतलब बुद्धिज़्म किस तरीके से यहाँ पे देखिए प्रॉस्पर कर रहा था इस हर king Harshavardhana के अंडर में, क्योंकि इतना बड़ा रीजन देना, उससे लैंड ग्रांट करना सिर्फ उसके खर्चे के लिए, मतलब सच में को बहुत बड़ा भव्य कॉम्प्लेक्स रहा होगा, इसका खर्चा वहाँ से चलता होगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। कहा जाता है कि जो king Harshavardhana थे, है ना, उनका जो रिलीजियस पॉलिसी था तो वो टॉलरेंट था, वो सभी धर्मों को बराबर इज्जत देते थे और एक जगह एक साथ भाईचारगी से रहने के लिए वो प्रमोट करते थे। बचपन में वो एक शैवा थे, मतलब शिव भक्त थे, है ना, और धीरे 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 वो बुद्धिज़्म के ग्रेट पेट्रॉन बन गए, वो under the influence of Xuanzang. ठीक है, तो बुद्धिज़्म के डिवोटी होने के कारण उन्होंने क्या किया कि कई सारे एंडोमेंट्स किए, कई सारे चैरिटेबल वर्क किए, है ना, मॉन्क्स को कई सारे विलेजेस ग्रांट किए, मोनेस्ट्रीज़ को। तो एक बहुत बड़ा ग्रैंड असेंबली वो कन्नौज में कन्वीन करते हैं ताकि जो महायाना फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म है उसके डॉक्ट्राइंस को वाइडली पब्लिसाइज कर सके। तो एक तरह से कह लीजिए बहुत बड़ा आ, जो आजकल हम लोग करते हैं ना कि सेमिनार समझ लीजिए, तो उस टाइम पे बहुत बड़ा सेमिनार किया उन्होंने ना, ताकि जो महायाना फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म है उसके डॉक्ट्राइंस को प्रमोट करते रहें और ज़्यादातर लोगों तक पहुँचाएँ, दूर दूर तक एम्पायर के, है ना, कोने कोने तक पहुँचाएँ। अब ये इस असेंबली में देखिए क्या है कि देखिए कितना बड़ा है। इस असेंबली में Xuanzang भी रहते हैं, है ना, इसके अलावा भास्कर वर्मन जो कि कमरूपा के रूलर थे वो भी हैं, और इसके अलावा ना जो बीस दूसरे छोटे छोटे कंट्रीज़ हैं उनके भी राजा हैं।
और ऑलमोस्ट है ना कई सारे है ना कई हज़ार जो हैं वो प्रीस्ट्स हैं अलग अलग धर्मों के, अलग अलग सेक्ट के, एक धर्म के अंदर अलग अलग ग्रुप्स के, तो बहुत सारे प्रीस्ट्स भी हज़ारों की तादाद में आए हुए हैं। दो थैच्ड हॉल्स बनता है, थैच्ड हॉल समझ लीजिए फूस का बना हुआ है, दो बड़ा बड़ा हॉल बनता है, एक हॉल में कम से कम ना हज़ार आदमी एकोमोडेट हो सकता था, इतना बड़ा बड़ा हॉल बनता है। तो दो हज़ार के समझ लीजिए कैपेसिटी वाला हॉल बनता है। और एक बहुत बड़ा टावर बनाया जाता है जिसके बीच में ना गोल्डन स्टेचू रखा जाता है बुद्धा का। और जो किंग है ना वो हाँ, कह सकते हैं कि ये जो असेंबली स्टार्ट है उससे पहले ना वो इमेज का वर्शिप करते हैं, पूजते हैं और एक पब्लिक डिनर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग कहानी मैं आपको सुनाना चाहूँगा कि हुआ क्या ना कि जब डिस्कशन चल रहा था तो इस डिस्कशन का स्टार्ट जो है वो Xuanzang करते हैं। Xuanzang क्या करते हैं कि महायाना फॉर्म ऑफ बुद्धिज़्म जो है उसके वर्च्यूज़ को लेकर के कुछ बोलते हैं और चैलेंज देते हैं कि आओ कोई भी आप में से कोई भी आइए इस मुद्दे पे हम पे बहस कीजिए। और पाँच दिन गुजर जाता है, कोई भी जो धार्मिक गुरु हैं किसी और सेक्ट के वो सामने नहीं आते हैं, बल्कि कुछ जो थियोलॉजिकल गुरुज थे, जो भी धर्म गुरुज थे, वो ये धमकी देते हैं कि Xuanzang तेरा मर्डर कर देंगे। इस टाइप से डायलॉग है ना चलता है कि Xuanzang तुमको एसेसिनेट कर देंगे। ये बात राजा के कान तक आती है। king Harsha बोलते हैं कि जो भी Xuanzang को थोड़ा सा भी हानि पहुंचाएगा उसका गर्दन कट कर दिया जाएगा, बिहेडेड कर दिया जाएगा, ये king Harsha कहते हैं। और फिर होता क्या है कि अचानक से वो जो अभी मैंने बताया कि एक बड़ा सा टावर बना है ना, उसमें आग लग जाता है, जो बुद्धा की मूर्ति जो रखी होती है जिसमें है ना, और वो मूर्ति बहुत बड़ी थी, king Harsha के साइज़ की कहा जाता है कि वो मूर्ति थी है ना, तो उस टावर में लग जाता है आग। अब उस आग लगने की वजह से मारामारी हो जाता होगा, भागदौड़ हो जाता होगा, पूरा एकदम भगदड़ मच जाता होगा ना। तो उस बीच में क्या होता है कि king Harsha के मर्डर का, एसेसिनेशन का अटेम्प्ट होता है और फिर वो अटेम्प्ट में फेल होता है और जो Harsha है वो इसके शक में दो सौ ब्राह्मण्स को कैद कर लेते हैं और उनको बैनिश कर देते हैं, उनमें से कुछ को एग्जीक्यूट भी कर देते हैं, मार भी देते हैं। तो ये जो अभी मैंने थोड़ा देर पहले कहा था कि टॉलरेंट रिलीजियस पॉलिसी था, बहुत ही टॉलरेंट थे, इतने भी टॉलरेंट नहीं रहे। इस इंसिडेंट का अगर इस कहानी की बात करें तो इसमें दिख तो नहीं रहा कि ठीक है उन पर एसेसिनेशन का चार्ज लगा, ठीक है, दो सौ ब्राह्मण पंडितों को कैद कर लेते हैं, उनमें से कुछ को तो एग्जीक्यूट भी कर देते हैं, मार भी देते हैं। तो इतने भी टॉलरेंट नहीं थे, ठीक है, एसेसिनेशन का अटेम्प्ट हुआ, लेकिन ट्रायल करने के बाद जिन जो दोषी पाए गए उनको सज़ा दीजिए, है ना, और जो दोषी नहीं है उनको उनमें से निकालिए, लेकिन सबको बैनिश कर देना ये ठीक नहीं था। तो इतने भी टॉलरेंट नहीं थे, है ना, क्योंकि राजा लोग अपने बारे में तो ज़्यादा ही लिखवाते हैं ना, या जो भी लिखता है राजा के डर से ज़्यादा ही लिखता है। तो लेकिन फिर भी वो टॉलरेंट थे, ज़बरदस्ती का मारकट नहीं किया, जब ऐसा कुछ हुआ उसके बाद ही मारकट हुआ है। तो खैर जो भी हो, हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए जो, अ, कनौज में ये ग्रैंड असेंबली की है, उसके बाद ये इलाहाबाद में, है ना, प्रयाग में दूसरा एक असेंबली की है। उसमें भी क्या है कि Xuanzang और कई सारे प्रिंसेस जो ट्रिब्यूटरीज थे, है ना, इसके फ्यूडेटरी थे, अ, उसके राजा, मंत्री और जो नोबल्स थे, अमीर लोग थे, उन सब के द्वारा ये असेंबली अटेंड किया गया। यहाँ भी बुद्धा का एक इमेज वर्शिप किया जाता था, है ना, और Xuanzang कई सारे डिस्कोर्सेज, है ना, लेक्चर्स देते थे। उसके बाद इन डिस्कोर्सेज, इन सब के बाद, सारे फंक्शंस के बाद Harsha जो थे वो बहुत बड़े-बड़े चैरिटीज़ एंड में करते थे। कहा जाता है कि मतलब लिखा गया है कि Harsha इतने ज़्यादा दानी थे कि अपने शरीर पर जो कपड़ा है उसको छोड़कर सब कुछ दान कर दिए थे। Xuanzang जो अपने अकाउंट में लिखते हैं Harsha के बारे में, बहुत ही ग्लोइंग टर्म्स में लिखते हैं, मतलब, आ, राजा ऐसा थे वैसा थे, खूब तारीफ़ करके लिखते हैं, ठीक है, कि राजा जो थे बहुत काइंड थे, बहुत कर्टियस थे, ठीक है, और बहुत हेल्प, हेल्पफुल थे। इस Xuanzang के लिए तो सच में बाकी बहुत हेल्पफुल थे उनको, बहुत है ना, एक तो, अ, उनके रहने खाने पीने सबका इंतज़ाम किया, उनके ट्रैवलिंग का इंतज़ाम किया, पूरे एम्पायर में वो घूम सकते थे, इतना इजाज़त था उनको, जहाँ भी जाके जो भी चीज़ करना चाहें वो कर सकते थे, तो उसके उनके लिए बहुत हेल्पफुल थे Xuanzang के लिए। तो इसलिए उन्होंने तारीफ़ भी लिखा है, और कुछ बातें तारीफ़ भी होंगी, ऐसा नहीं कि राजा हमेशा गंदा ही होता है। <clears throat> तो तारीफ़ में लिखी हुई है। Banabhatta जो हैं, Banabhatta जो अकाउंट लिखते हैं, Harshacharita जो लिखते हैं, उसमें बहुत ही फ्लैटरिंग बातों सबको लिखते हैं, और बहुत है ना एक स्टाइल है, ऑर्नेट स्टाइल है ना, जो कि बाद के राइटर्स के लिए एक मॉडल है, जो लेटर राइटर्स हैं Banabhatta के बाद वाले, है ना, उनके लिए एक मॉडल है ये जो Harshacharita है कि इसमें लिखा कैसे गया। ऑर्नेट स्टाइल कहते हैं, बहुत ही शोई, मतलब दिखावा वाला, कि, अ, जैसे हम लोग जानते हैं ना कि चाँद तारे ले आएँगे तुम्हारे लिए, ये सब टाइप का डायलॉग है ना, तो अब चाँद तारे कोई तोड़ तो नहीं सकता ना, लेकिन चाँद तारे तोड़ने का मतलब इस लेवल की मेहनत हम कर सकते हैं। तो ये इस तरीके का एक, अ, तरीका होता है ना कि आप, आप किसी के लिए अपना प्यार व्यक्त करते हैं, तो ये एक ऑर्नेट स्टाइल है। तो ये जो Harshacharita में जो इन्होंने जो फ्लैटरिंग अकाउंट लिखा है, एकदम समझ लीजिए तारीफ से भरा पुल बाँध रहे हैं, अ, किंग हर्ष के लिए, ये एक ऑर्नेट स्टाइल में लिखा है, बहुत ही शोई, बहुत ही फ्लावरी, मतलब फूल बरस रहे हैं हर लाइन पे, इस तरीके का इन्होंने लिखा है, जो कि लेटर के राइटर्स इस तरीके को अपनाते हैं। और हम लोग देखते हैं कि आजकल शायर लोग इस तरीके के स्टाइल को अपनाते हैं अपने, अ, कहानियों में, गज़ल में, किस्सों में।
Harsha को सिर्फ और सिर्फ इसलिए नहीं कि वो चैरिटेबल, मतलब बहुत चैरिटी करते थे, दानी थे, इसलिए नहीं उनको याद किया जा, जाता है, बल्कि उनको इसलिए भी याद किया जाता है कि कहा जाता है कि उन्होंने, है ना, तीन बुक का, तीन ड्रामा का ऑथरशिप किया। कहने का मतलब तीन प्लेज उन्होंने लिखा है। पहला है Priyadarshika, Ratnavali और Nagananda. ये तीन जो ड्रामास थे उन्होंने लिखे। मतलब वो राजा यानी लिटरेरी, अ, कह सकते हैं कि डिप्लोमेट थे, diplomat, sorry sorry diplomat monarch थे, लिटरेरी मोनार्क थे, मतलब पढ़े लिखे, है ना, मोनार्क थे। अब देखिए क्या होता है कि जो ये जो ऑथरशिप है ना Harsha का, कि इन्होंने ये तीन ड्रामा लिखा है, तो उस टाइम तक तो चल रहा है, लेकिन कुछ मेडिवल स्कॉलर्स जो हैं, हम लोग देखते हैं कि जो, अ, मेडिवल टाइम में जो भी स्कॉलर्स थे उनमें से कुछ लोगों का मानना है कि जो Harsha जो है ना, ये तीन ड्रामा उन्होंने लिखा नहीं, ये ड्रामा लिखने का ड्रामा कर रहे हैं, समझ में आ रहा है, ये असल में ड्रामा कर रहे हैं इन ड्रामाज को लिखने का। कहा जाता है कि ये जो ड्रामाज था वो एक्चुअली में एक इंसान था धवा का, है ना, उनके द्वारा लिखा हुआ ये तीनों ड्रामा था जो कि Harsha के नाम पे लिखे थे, है ना, बदले में कुछ उसको पैसा मिला होगा। अब देखिए ऐसा होता क्या है कि एक प्रोवर्ब है कि royal authors are only half authors, जो शाही, है ना, जो ऑथर्स होते हैं, शाही जो पोइट होते हैं, वो आधे ही ऑथर होते हैं। क्यों? क्योंकि एंशिएंट और मेडिवल टाइम्स में हम लोगों को, जैसे कि, अ, जो हम लोग देखते हैं गुप्ता एम्पायर में भी, जो र-, राजा है ना, उसको हर तरीके का अचीवमेंट देना। जैसे साउथ की मूवी नहीं देखते हैं कि सबसे बढ़िया फाइटर भी हीरो है, सबसे बड़ा डांसर भी हीरो है, मतलब सारा का सारा क्वालिटी हीरो में डाल देना ताकि लगे कि हाँ ये डिज़र्व करता था हीरो होने का। तो ठीक वैसे ही राजाओं को हर तरीके का अचीवमेंट राजाओं से जोड़ देते थे ताकि लगे कि हाँ ये राजा राजा बनने लायक है, बहुत बड़ा वीर, बहुत बड़ा, है ना, सुरमा भोपाली है ये राजा। तो मेडिवल एंशिएंट टाइम में हम लोगों को ऐसा बहुत सारा एग्जाम्पल देखने को मिला है। जैसे गुप्ता एम्पायर में भी समुद्रगुप्त को भी देखते हैं हम लोग कि वो बहुत बड़े म्यूज़िक के समझ लीजिए ज्ञाता भी हैं, इस तरीके से दिखाया जा रहा है कि वो बजा रहे हैं एकदम म्यूज़िक इंस्ट्रूमेंट, बहुत बड़े यहाँ आर्चर्स भी हैं वो। तो समुद्रगुप्त के बारे में बहुत सारी तारीफ़ों की पुल बांधी गई ना, तो ठीक वैसे ही यहाँ भी king Harsha के लिए, अ, हो सकता है कि लिखा किसी ने हो, लेकिन इनको दिया गया कि हाँ बहुत बड़े ज्ञाता थे, बहुत बड़े ड्रामेटिस्ट थे। ठीक है, तो इसलिए ये बातें सच भी हो सकती हैं, हमें उतना नहीं पता, क्योंकि ज़्यादातर हम लोगों को देखने को मिला ऐसा हुआ है। तो हो सकता है कि जो क्लेम कर रहे हैं मेडिवल स्कॉलर्स वो भी कहीं ना कहीं बात दबी थी जो धीरे धीरे फैल गई तो पता चल गया हो, ऐसा हो। ठीक है, तो हम लोग देखते हैं कि ज़्यादातर जो अचीवमेंट्स होते हैं वो किंग को एस्क्राइब कर दिया जाता है, ताकि जो किंग का इमेज है ना, जो उसका पोजीशन है, उसको वैलिडेट कर सके। किसके नज़रों में? उनके राइवल्स के भी नज़रों में और उनके सब्जेक्ट्स, प्रजा के नज़रों में भी पता चल जाए कि ये राजा सच में राजा बनने लायक है, और जो उनके राइवल्स हैं उनको भी समझ में आ जाए कि ये राजा बहुत बढ़िया राजा है, बहुत क्वालिटीज़ हैं इसके अंदर। तो खैर आज के चैप्टर में इतना ही। I hope कि आपको ये समझ में आया हो। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट चैप्टर में, है ना, तब तक के लिए।